नमस्कार, CLC परिवार आपका स्वागत करता है। आज हम लोग बात कर रहे हैं CLC Techno 23 Talent Exploring CLC National Olympiad. ये प्रतिभा खोज परीक्षा CLC द्वारा राजस्थान हरियाणा में 310 सेंटर और 55 डिस्ट्रिक्ट में आयोजित की जा रही है, जिसके Scholarship की बात करें तो हम कहेंगे इसमें 25 करोड़ की फीस Scholarship है, लगभग 1.25 करोड़ के कैश प्राइजेस हैं, 5000 बच्चों को सम्मानित किया जाएगा और अप टू 100% Scholarship है क्लासरूम कोर्सेज के लिए वर्ष 2023 के लिए। इसके अतिरिक्त जो टॉप 5 परफॉर्मर रहेंगे उनको इंटरनेशनल एजुकेशन ट्रिप के लिए सिंगापुर, दुबई और हांगकांग की यात्रा करवाई जाएगी। इस परीक्षा का आयोजन 4 चरणों में होगा। पहला चरण और दूसरा चरण 13 नवंबर और 20 नवंबर को होगा, जो राजस्थान में होगा। तीसरा चरण 27 नवंबर को होगा, जो हरियाणा में आयोजित किया जाएगा, और चौथा चरण 4 दिसंबर को होगा, जो राजस्थान में आयोजित किया जाएगा। इस परीक्षा में कौन भाग ले सकता है, इसकी इंफॉर्मेशन ये है, कक्षा 5, 6, 7, 8, 9, 10 के वो बच्चे जो किसी भी बोर्ड से हैं, सीबीएसई से, स्टेट बोर्ड से, वो इसमें भाग ले सकते हैं। और 11th और 12th Science stream के वो बच्चे इसमें भाग ले सकते हैं जो करंट ईयर में इन कक्षाओं में पढ़ रहे हैं। इस परीक्षा की अधिक जानकारी के लिए आप गूगल सर्च करें CLC Techno. जब आप CLC Tecno को सर्च करेंगे तो आपको वेबसाइट नजर आएगी CLC techno dot com. उसमें आपको दो आइकॉन नजर आएंगे, लॉगिन और रजिस्ट्रेशन। सबसे पहले आपको अपना रजिस्ट्रेशन करवाना है। रजिस्ट्रेशन के लिए आपको अपना मोबाइल नंबर भरना है, उस पर एक ओटीपी आता है, उस ओटीपी को जब आप फिलअप करेंगे तब आपकी कंप्लीट इंफॉर्मेशन डिटेल्स रहेंगी, जिसमें सबसे पहले आपको अपनी क्लास की डिटेल भरनी है, फिर आप अपनी पर्सनल डिटेल्स भरेंगे, आपका नाम, आपके पिताजी का नाम, आपका जेंडर और आपकी जन्म तिथि। सारी इंफॉर्मेशन भरने के बाद में आप अपने परमानेंट एड्रेसेस को फिलअप करेंगे, जिसमें आपके शहर का पिन कोड भरने के बाद में आपको आपके गांव, आपकी कॉलोनी, आपके डिस्ट्रिक्ट और आपके स्टेट के बारे में इंफॉर्मेशन भरनी है। फिर आप स्कूल डिटेल्स भरेंगे, जिसमें आपके स्कूल का नाम, शहर का नाम और इन सारी डिटेल्स के बाद में आपको एग्जामिनेशन की डिटेल्स भरनी है। एग्जामिनेशन में आपका स्टेट भरा जाएगा। उसके बाद में आपको दो सेंटर चूज करने हैं जो आपके घर के बिल्कुल नजदीकी सेंटर होने चाहिए। इन सेंटर्स को भरने के बाद में एग्जामिनेशन की डेट अपने आप आपके स्क्रीन पे आ जाएगी। आपको एग्जामिनेशन मोड ऑफलाइन ही रखना है और मीडियम आप भर सकते हैं हिंदी और इंग्लिश। सारी इंफॉर्मेशन भरने के बाद में आपको सारी डिटेल्स को एक बार फिर गो थ्रू करना है और ये अगर आपकी जानकारियां सही है तब आपको सबमिट करना है। उसके साथ आपका रजिस्ट्रेशन हो जाएगा। रजिस्ट्रेशन करने के बाद में आप लॉगिन करें। लॉगिन आप उसी रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर से करेंगे जिससे एक ओटीपी आपके पास आएगा। ओटीपी के भरने के बाद में आपके डैशबोर्ड पे सारी इंफॉर्मेशन रहेंगी, आपका रोल नंबर, आपकी क्लास, आपका एग्जामिनेशन बोर्ड, आपका एग्जामिनेशन सेंटर। इन सब के बाद में आपका जो प्रोफाइल है वहां पे आपको आपकी लेटेस्ट फोटो अपलोड करनी है। लेटेस्ट फोटो अपलोड करने के बाद में आपका एडमिट कार्ड जो होगा वो एग्जामिनेशन के डेट पहले इस वेबसाइट पे अपलोड कर दिया जाएगा, जिसको आप लोग डाउनलोड कर सकते हैं। एग्जामिनेशन एडमिट कार्ड को डाउनलोड करने के बाद में जिस फोटो का आपने अपलोड किया था प्रोफाइल में, उसी फोटो को लगाना है। एक आधार कार्ड की कॉपी आपको साथ लेके जानी है और जिस कक्षा में आप पढ़ रहे हैं उसका आइडेंटिटी कार्ड या पिछली कक्षा की मार्कशीट आप साथ लेके जाएंगे एग्जामिनेशन देने के लिए। एग्जामिनेशन ओएमआर शीट पे रहेगा और इस एग्जाम का रिजल्ट 20 दिसंबर को शाम को 5 बजे इस वेबसाइट पे उपलब्ध रहेगा, जिसको आप अपने रोल नंबर फिलअप करके देख सकते हैं। बाकी एग्जामिनेशन की डिटेल्स और सैंपल पेपर्स को देखने के लिए आप वेबसाइट को देखें, इस पे बहुत सारे पेपर्स भी अपलोडेड हैं, कंप्लीट सिलेबस अपलोडेड रहेगा, एग्जामिनेशन का टाइम आपके पास रहेगा 11 से 1 बजे के बीच में। और अधिक जानकारी अगर आपको प्राप्त करनी है तब आप चैट बॉक्स में जा सकते हैं, जहां पे आपकी इंफॉर्मेशन को फिलअप करने के बाद में आप मोबाइल पे या व्हाट्सएप पे और अधिक जानकारियों को प्राप्त कर सकते हैं। धन्यवाद।